नमस्कार सभी को, आज हम न्यूटन के गति के नियमों के बारे में अध्ययन करेंगे। न्यूटन के गति के नियम। सर आइजैक न्यूटन ने सबसे पहले सोलह में अपनी पुस्तक प्रिंसिपिया में गति के नियमों को प्रतिपादित किया। इसलिए इस वैज्ञानिक के सम्मान में गति के नियमों को न्यूटन के गति के नियम कहा जाता है। न्यूटन ने गति के कुल तीन नियम दिए। गति का प्रथम नियम, इसे जड़त्व का नियम भी कहते हैं। इस नियम के अनुसार यदि कोई वस्तु विराम अवस्था में है तो वह विराम अवस्था में रहना चाहती है, और यदि कोई वस्तु गतिशील अवस्था में है तो गतिशील अवस्था में रहना चाहती है जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल कार्य न करे। जड़त्व का तात्पर्य है किसी बाह्य बल की अनुपस्थिति में वस्तु अपनी अवस्था को बनाए रखती है। वस्तु का वह गुण जो वस्तु की अवस्था के परिवर्तन का विरोध करता है उसे वस्तु का जड़त्व कहते हैं, और वस्तु का जड़त्व जो होता है उसके द्रव्यमान के समानुपाती होता है। यानी कि वस्तु का द्रव्यमान अधिक है तो वस्तु का जड़त्व अधिक होगा, और वस्तु का द्रव्यमान कम है तो वस्तु का जड़त्व भी कम होगा। ये हमारे सम्मुख जड़त्व के नियम के कुछ उदाहरण हैं। एक व्यक्ति जो है वो बस में सफर कर रहा है, बस इस दिशा में गति कर रही है, व्यक्ति भी बस के साथ में इसी दिशा में गति कर रहा है, लेकिन जब बस ड्राइवर जो होता है वो बस में ब्रेक लगाता है तो बस रुक जाती है, और बस के रुकने के साथ साथ व्यक्ति के शरीर का जो निचला भाग जो होता है वो भी रुक जाता है। लेकिन जड़त्व के नियम के अनुसार जो व्यक्ति के शरीर का जो ऊपरी भाग है वो अभी भी गति कर रहा है, जिसकी वजह से ब्रेक लगाने पर व्यक्ति के शरीर का ऊपरी सिरा जो है वो आगे की ओर झुक जाता है। दूसरे उदाहरण में एक कांच की गिलास है, कांच की गिलास के ऊपर एक कार्ड है, कार्ड के ऊपर सिक्का रखा हुआ है। जब कार्ड को हम अंगुली से जोर से चोट मारते हैं तो कार्ड जो होता है वो आगे की ओर गति कर जाता है, लेकिन उससे उसके ऊपर रखा हुआ जो सिक्का है वो अभी भी स्थिर अवस्था में है। स्थिर अवस्था में होने की वजह से जड़त्व के नियम के अनुसार जो सिक्का जो है वो गिलास के अंदर नीचे गिर जाता है। गति का द्वितीय नियम, किसी भी वस्तु के संवेग परिवर्तन की दर उस पर लगाए गए बल के समानुपाती होती है तथा संवेग परिवर्तन की दिशा वही होती है जो बल की दिशा होती है। गति का जो दूसरा नियम है वो बल और संवेग में परिवर्तन के बीच संबंध बताता है। गति के दूसरे नियम के अनुसार F समानुपाती dp upon D T, और जब समानुपाती का निशान हटता है तो एक नियतांक आ जाता है, तो F बराबर K D P upon D T, जहां पर F क्या है, बल है, dp क्या है, संवेग में परिवर्तन है, dt क्या है, समय है, और वस्तु का जो संवेग होता है वो वस्तु के द्रव्यमान और वेग के गुणनफल के बराबर होता है, यानी कि P बराबर m इंटू we. गति के दूसरे नियम को हम एक उदाहरण के द्वारा समझते हैं। क्रिकेट के मैच के दौरान एक फील्डर जो है वो कैच पकड़ने का प्रयास करता है। तो ये जो गेंद जो है जब फील्डर के हाथों में आती है तो फील्डर के हाथों में बल लगाती है। इस बल को कम करने के लिए फील्डर जो होता है वो अपने हाथों को धीरे धीरे पीछे की ओर ले जाता है, जिससे संवेग में परिवर्तन की दर जो होती है वो कम हो जाती है और संवेग में परिवर्तन की दर कम होने की वजह से गेंद के द्वारा फील्डर के हाथों में जो बल लगाया जाता है वो भी कम हो जाता है, जिससे फील्डर के हाथों में चोट लगने की संभावना कम हो जाती है। गति का तृतीय नियम, इसे क्रिया प्रतिक्रिया का नियम भी कहते हैं। इस नियम के अनुसार जब एक वस्तु दूसरी वस्तु पर बल लगाती है तब दूसरी वस्तु द्वारा भी पहली वस्तु पर ताक्षणिक यानी कि उसी समय बल लगाया जाता है। ये दोनों बल परिणाम में, परिमाण में सदैव समान होते हैं, लेकिन एक दूसरे के विपरीत होते हैं। इस नियम के अनुसार प्रत्येक क्रिया के बराबर तथा विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। इस नियम को क्रिया प्रतिक्रिया का नियम भी कहा जाता है। क्रिया प्रतिक्रिया के नियम के अनुसार जब हम किसी वस्तु पर बल लगाते हैं तो उसे क्रिया बल कहते हैं। तो उसी समय वह वस्तु भी हमारे ऊपर बल लगाती है, जिसे प्रतिक्रिया बल कहते हैं। प्रतिक्रिया बल और क्रिया बल जो होते हैं वो आपस में बराबर होते हैं, लेकिन सदैव एक दूसरे से विपरीत दिशा में होते हैं। ये गति के तीसरे नियम क्रिया प्रतिक्रिया नियम के कुछ उदाहरण हैं, जिसमें पहला उदाहरण जो है उसमें बंदूक से गोली को छोड़ा जा रहा है। तो बंदूक से गोली को छोड़ना जो है वो तो हो गई क्रिया, और इस क्रिया के विपरीत और बराबर एक प्रतिक्रिया होती है जिसमें बंदूक जो होती है उसको पीछे की ओर धक्का लगता है, ये हो गई प्रतिक्रिया। दूसरे उदाहरण में एक बच्ची जो है वो नाव से किनारे पर कूद रही है, तो ये तो हो गई क्रिया। और जब बच्ची नाव से किनारे पर कूदती है तो नाव जो होती है वो पीछे की ओर धक्का खाती है, ये हो गई प्रतिक्रिया। तो इस प्रकार से प्रत्येक क्रिया के विपरीत और बराबर प्रतिक्रिया लगती है, इसे ही क्रिया प्रतिक्रिया का नियम कहते हैं। तो इस प्रकार हमने न्यूटन के गति के नियमों का अध्ययन किया। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।